हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Math Indians में। आज के इस वीडियो में आपको हम पढ़ाने जा रहे हैं कक्षा 12 गणित में एक्सरसाइज 10 विविध प्रश्नावली। अब भाई चैप्टर 10 में जो हमारी विविध प्रश्नावली है वो कुल मिलाकर पांचवी प्रश्नावली है। ठीक है भाई, चार प्रश्नावलियां तो नॉर्मल हैं और जो हमारी पांचवी प्रश्नावली है वह विविध प्रश्नावली है। ठीक है, तो भाई विविध प्रश्नावली में होता क्या है कि पूरे पाठ का निचोड़ होता है। ठीक है, पूरे पाठ के भाई जो हर प्रकार के सवाल होते हैं वो आपको विविध प्रश्नावली में देखने को मिल जाते हैं। तो भाई आप ना इस प्रश्नावली को ढंग से एकदम देखिएगा, एकदम बढ़िया से लगाइएगा, तो भाई पूरा पाठ आपका एक ही बार में क्लियर हो जाएगा। ठीक है भाई, तो शुरू करते हैं विविध प्रश्नावली 10। तो अब भाई किताब को खोल लीजिए और प्रश्नावली 10 को देखिए। अब पहला सवाल क्या कह रहा है, कह रहा है कि एक्स वाई तल है और एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा के साथ वामावर्त दिशा में 30 अंश का कोण बन रहा है। हमारे पास कोई तल है जिसमें केवल एक्स और वाई दो ही अक्ष हैं, ये हो गया एक्स और ये हो गया वाई। अभी कह रहा है कि एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा के साथ, एक्स इधर प्लस का होता है और भाई इधर होता है माइनस का, तो धनात्मक दिशा के साथ वामावर्त, भाई वामावर्त का मतलब होता है एंटी क्लॉकवाइज, घड़ी चलती है ऐसे ऐसे, तो ये है दक्षिणावर्त, वामावर्त उल्टा, घड़ी के उल्टी दिशा में, अर्थात हमें उधर की ओर कोण बनाना है, कितना, 30 अंश का कोण बनाना है। तो भाई ये हमारा बन गया 30 अंश का कोण। ठीक है, इस प्रकार से बना है इस वाली दिशा में, ये हमारी वामावर्त दिशा हो गई एंटी क्लॉकवाइज। अब कह रहा है जो ये हमारा मात्रक सदिश है, इसका भाई कुछ नाम डाल लो ओ ए, हमें ये मात्रक सदिश ज्ञात करना है। ठीक है, तो भाई इसके लिए ना आपको एक सूत्र पढ़ाया गया है, ये पहला सवाल है हमारा। अब सूत्र क्या होता है पहले उसको देख लो। आर वेक्टर बराबर होता है cos theta i cap plus sine theta j cap. अब यहां आर वेक्टर है क्या, हमने उसे ओ ए माना हुआ है तो आप उसे ओ ए लिख दें, और भाई थीटा का मान है 30 डिग्री, तो यहां रख लो, यहां हो जाएगा कॉस 30 आई कैप, यहां हो जाएगा साइन 30 जे कैप। अब भाई कॉस 30 का मान होता है अंडर रूट तीन बटा दो आई कैप, और साइन 30 का मान होता है एक बटा दो जे कैप। यही हमारा मात्रक सदिश हो जाएगा। अगर आप इसका भाई परिमाण निकालेंगे मॉड्यूलस, तो इसका परिमाण जो है वह 1 आएगा, क्योंकि यह मात्रक सदिश है। ठीक है, तो भाई ये हो गया हमारा प्रश्न नंबर 1।
अब भाई प्रश्न नंबर दो पे आ जाओ। हमारे पास यहाँ दो बिंदु हैं, P है और Q है। दोनों के ना हमें निर्देशांक पता है। P क्या है, x1, y1, z1, और भाई Q क्या है, x2, y2 और z2। अभी कह रहा है कि इनको मिलाने वाले सदिश के अदिश घटक और परिमाण हमें दोनों ही ज्ञात करने हैं। ठीक है, तो पहले अगर आपको इन दोनों को मिलाना है तो सबसे पहले आपको इन दोनों के स्थित सदिश ज्ञात करने पड़ेंगे। ओपी वेक्टर और OQ vector दोनों ही निकालने पड़ेंगे। अब कैसे निकालते हो, ध्यान दीजिएगा। x1 i cap, x2 j cap और सॉरी y1, x1 के साथ y1 है, y1, यहां z1 k cap. यहां पे आ जाओ तो यहां हो जाएगा x2 i cap, y2 j cap, z2 k cap. ये हमारे हो जाएंगे स्थित सदिश। अब इन दोनों को जब मिला दोगे तो मिल जाएगा PQ vector, और PQ क्या होगा, OQ और माइनस OP vector. अब भाई दोनों को ना घटा के देख लो, यहां x1 minus x2 हो जाएगा इस प्रकार से, x1 minus x2 i, वहां पर हो जाएगा y1 minus y2 j, और भाई वहां पर हो जाएगा z1 minus z2 और k। ये हो गया हमारा PQ vector. अब कह रहा है इसके आप अदिश घटक जरा बताओ। तो भाई अदिश घटक कौन से होते हैं, आप वेक्टर वाले हटा दो तो बाकी जो बचेंगे वो सब अदिश घटक होते हैं, जैसे ये, ये और ये। तो यहां पे हो जाएंगे x1 minus x2, यहां हो जाएंगे y1 minus y2, यहां z1 minus z2। ये है हमारे अदिश घटक। अब कह रहा है कि परिमाण बताओ जरा, मॉड्यूलस ज्ञात करना है। तो भाई PQ का मॉड्यूलस क्या हो जाएगा, आप सीधे ही ज्ञात कर सकते हो। क्या हो जाएगा, x1 minus x2 का होल स्क्वायर, यहाँ y1 minus y2 का होल स्क्वायर, और यहाँ z1 minus z2 का होल हाफ स्क्वायर। ये हो जाएगा हमारा परिमाण। और भाई ये हो गया हमारा कुल मिलाकर प्रश्न नंबर दो। अब भाई प्रश्न नंबर तीन को पढ़िए। कह रहा है कि एक लड़की है पश्चिम दिशा में चलती है चार किलोमीटर। ठीक है, तो भाई अगर आपको दिशाएं बनानी है तो आप कुछ इस प्रकार से बना लेते हो पहले ही, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ। और भाई कोई लड़की ना पहले यहां पर खड़ी होगी, ये जो हमारा ओरिजिन पॉइंट है वहां पर खड़ी होगी, और कह रहा है कि 4 किलोमीटर इधर की ओर पश्चिम पे भाई मान लो यहां पे आ गई, ए बिंदु पे आ गई है, ये दूरी है 4 किलोमीटर, ठीक है। ओ से चली थी जो हमारा ओरिजिन था और ए पर आ गई है। फिर कह रहा है कि उत्तर से 30 अंश पश्चिम की दिशा में। अब भाई यहां पर ना थोड़ा करेक्शन है, किताब में आप कर लीजिए कि उत्तर से 30 अंश पूरब की दिशा में, पश्चिम नहीं कहेगा, पूरब की दिशा में आपको चलाना है 3 किलोमीटर। अब देखना, जब आप यहां पर खड़े हो, यहां पर खड़े हो तो उत्तर कहां है? उत्तर ना ये है आपका उत्तर, ऊपर की ओर। भाई नॉर्थ जो होता है हमेशा ऊपर की ओर होता है ना, तो जब आप यहां पर खड़े हो तो आपका ये नॉर्थ है, उत्तर है। अब 30 अंश पूरब की ओर जाना है तो ये पूरब इधर है, तो 30 अंश ना लड़की इधर जाएगी, ये है 30 डिग्री। तो पहले इधर गई, फिर यहां से उत्तर से पूरब की ओर 30 अंश पे गई, और भाई मान लो बी पर पहुंच गई है। अब कह रहा है उसका विस्थापन जरा बता दो, तो भाई विस्थापन तो ये हो जाएगा ना, ए ये। तो पहले ओ ए गई, बाद में ए बी गई, कुल मिलाकर विस्थापन हो गया हमारा ओ बी। तो हमें ओ बी ज्ञात करना है, सिंपल है एकदम, बहुत ध्यान से देखिएगा भाई। ये दूरी है 4, ये दूरी है 3 किलोमीटर, ये वाली ए बी, ये हमें पता नहीं है, जो ओ बी है वो हमें पता नहीं है, हमें ज्ञात करना पड़ेगा ना। अब ध्यान से देखिएगा, पहले हम ओ ए का मतलब निकालेंगे। अगर आपसे पूछ दे कि ओ ए वेक्टर क्या होगा, पहली बात तो एक्स अक्ष की दिशा में है लेकिन ऋणात्मक दिशा में है, अगर उधर चलता है तो प्लस में होता, इधर है तो माइनस में, तो पहले माइनस लिख दो। दूरी कितनी है 4, और वेक्टर लगाना है तो आई कैप, तो ओ ए हो जाएगा माइनस फोर आई कैप, चूंकि एक्स अक्ष की दिशा में है। फिर आपको ए बी निकालनी है, ए बी वेक्टर। अब आप इसे कैसे निकालोगे, बहुत ध्यान दीजिएगा। आपके पास मॉड्यूलस कितना है, मॉड्यूलस है 3, ठीक है। तो भाई इसका मान हो जाएगा three cos theta i plus three sine theta j. X और वाई तल है तो वही सूत्र हमने लगा दिया भाई, cos theta i plus sine theta j, ठीक है। तीन तीन यहां लिख दिया है क्योंकि हमें परिमाण पहले से मालूम है।
अब आप थीटा का मान रखेंगे। अब लेकिन भाई एक बात ध्यान रखनी है, थीटा का मान ये वाला नहीं, ये वाला माना जाएगा, जो कि भाई एक्स अक्ष से बनता है वो थीटा का मान माना जाता है। तो थीटा का मान 30 नहीं 60 अंश होगा, जो कि एक्स अक्ष से बनेगा वो वाला माना जाएगा। ठीक है, तो भाई रख के देख लो, तो यहां हो जाएगा A B vector equal to three cos sixty i और यहां थ्री साइन सिक्सटी जे। अब भाई मान रख लो, आप बताओ भाई कॉस सिक्सटी कितना होता है, वन अपॉन टू, तो कुछ इस प्रकार से आ जाएगा, और साइन सिक्सटी अंडर रूट तीन बटा दो, तो यहां पर कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। ए बी मालूम, ओ ए मालूम, लेकिन हमें निकालना है ओ बी वेक्टर, क्योंकि भाई अंतिम जो विस्थापन है वो तो ओ बी वेक्टर है। ओ बी कैसे मालूम करोगे, ओ ए और plus A B, A A गायब, ओ बी बचेगा ना। अब जोड़ लो, आई यहां है, आई यहां है, तो जुड़ जाएगा, तो क्या बचेगा, माइनस के चार और प्लस तीन बटा दो आई। जे यहां है नहीं, यहां पर है, तो जैसे हैं वैसे ही रख दो इस प्रकार से। अब जरा यहां थोड़ा सरल कर लो, चार दूनी माइनस के आठ, तीन जाएंगे तो माइनस के पांच बटे दो आई प्लस तीन अंडर रूट तीन बटे दो J cap O B vector, यही हमारा अंतिम विस्थापन हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया हमारा प्रश्न नंबर तीन। अब प्रश्न नंबर चार पे आ जाओ। कह रहा है कि ए वेक्टर बराबर B vector plus C vector. भाई कहीं पर ऐसे लिखा हो कि ए वेक्टर बराबर B vector plus C vector, ये बात लिखी हुई है, तो कह रहा है कि क्या ये चीज संभव है, modulus of A equal to modulus of B और मॉड्यूलस ऑफ सी। भाई कह रहा है कि ये चीज आपको दी गई है, तो क्या आप इससे ये वाली चीज को सिद्ध कर सकते हो, क्या ये सत्य है, सत्य है या असत्य है, आपको ना कारण देना है। ठीक है, अब देखना भाई कितने आराम से हम कारण दे पाएंगे। आप पहले ना एक त्रिभुज को खींच लो इस प्रकार से, त्रिभुज आपने खींच लिया, ठीक है, नाम डाल दो ए बी सी, नाम डाल दिया आपने। अब यहां भाई वेक्टर डाल दो, क्या लिखा हुआ है देख लो पहले, यहां देख लो, हो जाएगा ए सी वेक्टर बराबर, कोई भी लिख सकते हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ए बी वेक्टर और प्लस बी सी वेक्टर। ठीक है, ए सी बराबर क्या हो जाएगा भाई, इस प्रकार से बना लो, ए सी बराबर हो जाएगा A B plus B C. अब भाई मान लो कि ये वाला ए वेक्टर है, क्योंकि भाई ए सी लिखा है ना, ए बी को आप बी मान के चलो, और बीसी को मान लो भाई ये सी वेक्टर है। क्लियर है ना यहां तक? तो भाई बताओ, अगर इस त्रिभुज के लिए आप इस चीज को यहां लिख सकते हो कि भाई हम लिख देंगे कि ए वेक्टर बराबर B vector plus C vector. किसी भी त्रिभुज के लिए यह चीज सत्य है, ठीक है, ये बात मानते हो कि भाई त्रिभुज में अगर हम वेक्टर का नियम लगाएंगे, ये त्रिभुज में योग का नियम है, ये तो सत्य होता ही होता है। लेकिन मॉड्यूलस ऑफ ए क्या है? माप है, माप है भुजा की, भाई एसी की माप है, तो एसी यहां हो जाएगा। बी क्या है? ये एबी की माप है, परिमाण का मतलब भाई माप है। किसी भी त्रिभुज के लिए आप ये चीज नहीं लिख सकते हो, क्योंकि भाई त्रिभुज का नियम क्या होता है कि कोई भी आप दो भुजाएं जोड़ दो, सॉरी भुजाएं जोड़नी है, वेक्टर नहीं, तो उसका मान तीसरी भुजा से अधिक होना ही चाहिए। अर्थात कोई भी त्रिभुज में आप इस बात को नहीं लिख सकते हो, कभी भी किसी भी भुजा का मान दो भुजाओं के योगफल के बराबर नहीं होगा, हमेशा कम ही होना चाहिए। अगर ऐसा होगा तो त्रिभुज बनेगा ही नहीं। जबकि किसी भी त्रिभुज के लिए आप ये चीज सत्य लिख सकते हो, क्योंकि ये त्रिभुज का नियम है, ठीक है। तो भाई ये वाली चीज सत्य नहीं है और बाकी कारण हमने आपको बता दिया है। तो ये हो गया हमारा प्रश्न नंबर चार। अब भाई प्रश्न नंबर पांच पे आ जाओ। कह रहा है कि x का मान ज्ञात करो जिसके लिए जो ये वाला, ये वाला जो वेक्टर है वो एक यूनिट वेक्टर है, हमें ये दिखाना है। तो x का मान क्या होना चाहिए। अब देखो यूनिट वेक्टर के लिहाज से क्या है, इसका जो मॉड्यूलस है एक होना चाहिए। तो सबसे पहले आप ना केवल इसका x को छोड़ दो, इसका मॉड्यूलस निकाल के देख लो। अब देखना कितना होगा, under root one plus one plus one कितना हो जाएगा, अंडर रूट थ्री। जबकि यूनिट वेक्टर होने के लिए इसका एक होना चाहिए। अब इसका एक कब हो जाएगा, अगर आप x का मान one upon under root three रख दो तो। भाई इसका अंडर रूट थ्री है, x का मान रख दो one upon under root three, तो under root three under root three cancel हो जाएंगे और मॉड्यूलस एक बचा रहेगा, ठीक है। तो जितना मॉड्यूलस आए वन अपॉन करके x का मान लिख दो, तो उसके लिए ये वाला एक यूनिट वेक्टर हो जाएगा, ठीक है भाई। तो ये हो गया हमारा प्रश्न नंबर पांच। अब भाई प्रश्न नंबर छह पे आ जाओ। हमारे पास दो वेक्टर हैं, ए वेक्टर है, बी वेक्टर है।
के परिणामी के समांतर एक ऐसा सदिश ज्ञात करना है जिसका मॉड्यूलस जो है पांच इकाई होना चाहिए। पहले तो हमें इन दोनों का ना परिणामी ज्ञात करना पड़ेगा, ठीक है। तो मान लो कि कोई सी वेक्टर है जो इन दोनों का परिणामी है, तो आप इस प्रकार से लिख सकते हो सी वेक्टर बराबर A vector plus B vector. तो सबसे पहले आप सी वेक्टर का मान निकालो, भाई दोनों को जोड़ दो, टू आई और आई, यहां हो जाएगा three i, three j minus two j plus के जे, माइनस के प्लस के गायब हो जाएंगे, तो आ जाएगा सी वेक्टर बराबर थ्री आई प्लस जे। अब क्या करना है आपको ना, इसका कैप निकालना पड़ेगा, सी कैप बराबर, अब कैप कैसे निकालोगे, थ्री आई और प्लस जे और अपॉन में क्या रखोगे, तीन तिया नौ और एक दस, तो भाई आ जाएगा three i plus j upon under root ten. ये हो गया इसका यूनिट वेक्टर, कैप मान हो जाएगा। अब आपको एक ना कोई अन्य सदिश है डी वेक्टर मान लो उसको, आपको उसका परिमाण निकालना है पांच, तो उसे आप इस प्रकार से लिख सकते हो फाइव सी कैप। चूंकि सी कैप का एक है, पांच एक कम पांच हो जाएगा, पांच से गुणा कर दो बस, तो यहां पांच तिया पंद्रह आई अंडर रूट दस और यहां पांच जे कैप लगा दो ऐसे और बटे दस। ये हो जाएगा हमारे उस समांतर सदिश का मान जिसका परिमाण पांच इकाई है। तो भाई ये हो गया हमारा प्रश्न नंबर छह, ठीक है भाई। तो अध्याय दस पर जो हमारे पास विविध प्रश्नावली है वहां कुल मिलाकर है प्रश्न सत्रह, उन्नीस प्रश्न है भाई, ठीक है। तो हमने आपको यहाँ छह प्रश्न पढ़ा दिए हैं और जो बाकी के सवाल हैं भाई चार प्रश्न तो बहुविकल्पी हैं, तो भाई कुल मिलाकर पंद्रह तक ही सवाल हैं। तो भाई जो बाकी के सवाल हैं वो आपको हम अगले वीडियो में करा देंगे।